हाय गाइस, मैं MD Three Angel से आपसे एक बात कहना चाहती हूँ। मैंने पर्सनल रीडिंग Tarot reading लेना शुरू कर दिया है। बहुत से लोगों ने मुझसे Tarot reading करवाया है और उनको बहुत अच्छा लाभ मिला है दोस्तों। साथ ही साथ मैं एक हस्त विशेषज्ञ हूँ, Palm expert भी हूँ। कहने का मतलब ये है कि मैंने हाथ की रेखा बहुत अच्छी तरह से पढ़ना सीखा है दोस्तों, और आज तक जितनी भी भविष्यवाणियाँ की की हैं वो बिल्कुल सत्य हैं। और आ, मैं आपको ये विश्वास दिलाती हूँ कि आपका भी अगर मैं रीडिंग करती हूँ तो बहुत विश्वास के साथ और बहुत ही अच्छे ढंग से आपका हाथ का रीडिंग या Tarot reading करके दूँगी और बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है दोस्तों। आप भी करके देखिए। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपको अच्छा लगता है और मुझ पर ज़रा भी विश्वास है तो आप Tarot reading करा के देखिए, आप हस्तरेखा दिखा के देखिए। और ये जो remedies होती हैं वो घरेलू होती हैं दोस्तों, बहुत बड़ी महंगी नहीं होती हैं। आप घर बैठे ही उसका समाधान कर सकते हैं। अगर आपको बुरे ग्रह बुरे ग्रह के दशा चल रहे हैं तो आप घरेलू remedies से ही ठीक हो सकते हैं। पहले जैसा आप जीवन सुखी से बिता सकते हैं अगर आपको कोई तकलीफ़ है तो। और साथ ही साथ आप मेरे टीम से जो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वो आप कांटेक्ट करके मेरा अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और नहीं अगर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं तो व्हाट्सएप के द्वारा आप अपनी समस्याओं को लिखकर भेजिए, हाथ की रेखाओं को लिखकर भेजिए, मैं उसका समाधान ज़रूर आपको बताऊंगी दोस्तों। लेकिन ये जो रीडिंग होगा दोस्तों वो चार्जेबल होगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पता चल जाएगा कि उसका कितना चार्ज लगता है और इस हिसाब से आप मेरे टीम से आप कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। हाय एवरीवन, मैं Three Angel से आपका बहुत बहुत नमन करती हूँ। आज आपके लिए ऐसा टॉपिक लेके आए हैं दोस्तों जिसमें बताया जाएगा कि आपके पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं, आपके साथ कैसे रहना चाहते हैं और आपके बारे में क्या बताना चाहते हैं। साथ ही साथ ये बहुत ही प्यारा love reading भी होगा दोस्तों कि aapke partner मेल हो या फीमेल हो, जो भी हैं, आपके साथ कैसा व्यवहार करती हैं, कैसे रहती हैं, क्या करते हैं, क्या करती हैं, ये सब आज बताया जाएगा दोस्तों। यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी रीडिंग निकल के आने वाली है दोस्तों, वो भी प्यार से भरा होगा। यहाँ पे दो फाइल रखे हैं दोस्तों, एक सेलिब्रेशन का और दूसरा अंडरस्टैंडिंग का। आप अपने यहाँ पे प्यार की बातें हो रही हैं तो आप अपने दिल से पूछिए आपको कौन सा कार्ड अट्रैक्ट कर रहा है, कौन सा कार्ड अपने तरफ खींच रहा है। एक सेलिब्रेशन का है और एक अंडरस्टैंडिंग का है। दोनों कार्ड में से कोई एक कार्ड चुन लीजिए, फिर हम रीडिंग शुरू करेंगे कि आपके पर्सन की फीलिंग क्या है, आपके पर्सन की आ, अंदर की फीलिंग क्या है, भावनाएं क्या हैं और आपको वो कितना प्यार करते हैं, आपसे क्या कहना चाहते हैं। आज हम ये जानकारी प्राप्त करेंगे दोस्तों। हाय गाइस, जिन्होंने सेलिब्रेशन का कार्ड चुना है, देखते हैं उनके पर्सन उनको क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं और उनकी फीलिंग क्या है आपके प्रति। Queen of Pentacles, Page of Cups, Three of Rods, Ace of Rods. और देखते हैं दोस्तों इस कार्ड से आपके लिए क्या रीडिंग निकल कर आती है। इस रीडिंग को हम बाद में देखेंगे दोस्तों। आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं, आपको मैसेज देना चाहते हैं कि ईश्वर ने मुझे सब कुछ दिया है, धन दिया है, दौलत दिया है, यानी सब भौतिक सुख दिया है, यानी सारे सुख हमको ईश्वर ने दिया है और हम उसका लाभ उठा रहे हैं। लेकिन तुम अपने जिम्मेदारियों को समझो। अभी तुम्हारे में बहुत ज़्यादा ही बचपना है, तुम्हारे में बहुत ही अल्हड़पन है, तुम बहुत अभी छोटी हो, समझ नहीं पाती हो कि तुमको क्या करना है क्या नहीं करना है। तुम जिस चीज़ का इंतज़ार कर रही थी वो तो तुम्हें partner मिल गया है, लेकिन तुम मेरी भावनाओं को नहीं समझती हो और थोड़ा मुझे भी समय दो और अपने लिए भी समय निकालो, और फिर हम दोनों जब मिलेंगे तो हमारे बीच बहुत ही गहरा प्यार होगा, गहरा संबंध होगा, गहरा ही हम लोग की भावनाएं बहुत ही अंदर तक जाएंगी और साथ ही साथ हम लोग का जो पवित्र प्रेम है वो उभर कर आएगा, निखर कर आएगा, दुनिया के लोग देखेंगे। दोस्तों, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, दिलो जान से प्यार करता हूँ, लेकिन तुम्हारे भी कुछ फर्ज बनते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि उसको आप पूरा करो। एक partner दूसरे partner से कह रहा है कि तुम्हारे भी कुछ फर्ज बनते हैं, उसको समझो और उसको पूरा करो। पूरा करोगी तभी हम लोग की जिम्मेदारियां, हम लोग का साथ बना रहेगा और हमारा जो प्यार रहेगा बहुत डीप रहेगा, बहुत ही सक्सेस रहेगा। यहाँ पे ये बताया जा रहा है। मैं चाहता हूँ कि जब मैं घर घर से काम के लिए बाहर जाता हूँ तो तुम मुझे पहले की तरह ध्यान दो। मैं कभी-कभी तुम पर गुस्सा करता हूँ, वो मेरी गलती है, लेकिन ये सब मैं तुम्हें ही तुमसे ही करवाना चाहता हूँ। यानी तुम मेरा ख्याल रखो, तुम मुझे प्यार दो, मुझे स्नेह दो, पहले जैसा मुझे मेरा इंतज़ार करो कि मेरे partner कब आएंगे। मैं ये सब चाहता हूँ तुमसे, क्योंकि मैं तुम्हारा तुम्हारे लिए ही तो काम करता हूँ, तुम्हारे लिए ही तो मैं जीता हूँ, मैं तुमसे ही प्यार करता हूँ। ये partner बोल रहे हैं आपके। तुम अपने कर्मों में इतना उलझ जाती हो कि मुझे तुम ध्यान ही नहीं देती हो। आप यहाँ पे aapke partner बोल रहे हैं कि आप अपने कामों में उतनी उलझ जाती हो, उतनी परेशान हो जाती हो कि पहले की तरह आप अपने partner को, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आप ध्यान नहीं देती हैं। आप उनको ध्यान दीजिए तो जो पहले वाला प्यार था, जो पहले वाला इकरार था, वो आपके सामने आएगा और आपका जो love life है, aapke partner हैं, बहुत संतुष्ट हो जाएंगे और साथ ही साथ दोनों का प्यार बहुत ही डिवाइन के द्वारा ब्लेस है दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है। और आपको हर खुशियाँ मिलेंगी प्यार में जो आप दोनों चाहते थे, जिसका इंतज़ार करते थे आप। यहाँ पे aapke partner बोल रहे हैं कि दिन रात मैं तो तुम्हारे लिए ही काम करता हूँ, घर पे आते ही तुम प्यार की जगह उलझने लगती हो, यानी तुम कहा कही करने लगती हो, यानी तुम बातों में मुझे उलझा देती हो, पहले जैसा ध्यान नहीं देती हो। मैं एक राजा की तरह होते हुए भी मैं बहुत अकेला हूँ, मैं केवल जिम्मेदारियां ही संभाल कर बहुत थक गया हूँ। तुम्हें भी चाहिए कि मेरा साथ दो, मेरा ख्याल रखो, मुझे हर चीज़ के लिए पूछो, मेरे जीवन में फूल की तरह महको, मेरा जीवन नया हो जाएगा, प्यार से भर जाएगा, खुशियों से भर जाएगा। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ लेकर खड़ा हूँ, लेकिन तुम मेरे पास नहीं खड़ी हो, तुम मेरा साथ नहीं दे रही हो, केवल आप अपने जिम्मेदारियों में ही फंसी हुई हो। एक partner दूसरे partner से ये बोल रहा है, लेकिन तुम अगर मेरे साथ खड़ी रहती हो, अगर मेरे साथ रहती, अगर मेरा साथ निभाती तो हम लोग दोनों को बहुत आनंद आता और बहुत ही हम लोग सक्सेस और सफल हो सकते थे और होंगे भी, लेकिन तुम मेरा साथ दो। एक partner बोल रहे हैं, हम दोनों की ज़रूरत है कि एक दूसरे को हम समझें, एक दूसरे के साथ समय बिताएं, एक दूसरे को भावनाओं की कद्र करें, एक दूसरे को मान सम्मान दें, एक दूसरे की इज्जत करें, तभी हमारे जीवन में जितने भी सुख आने वाले हैं वो हम भोग पाएंगे और बहुत ही अपना जीवन खुशियों से यापन कर पाएंगे। यहाँ पे ये बता रहे हैं aapke partner. इस कार्ड से ये पता चलता है दोस्तों कि आपके आने वाले जीवन में, फ्यूचर में प्यार ही प्यार होगा, नया प्यार होगा, नया आपके घर में खुशियाँ आएंगी। देखिए, आपने पहले ही सेलिब्रेशन का कार्ड चुना था, आपके जीवन में बहुत ही खुशियाँ, बहुत ही सेलिब्रेशन आने वाला है और आप मैं तो यहाँ बोलूँगी कि दोनों पार्टनर में बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ज़्यादा आत्मिक प्यार है, बहुत स्नेह है, लेकिन आप दोनों एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं। एक दूसरे को समझिए, एक दूसरे का ख्याल रखिए, एक दूसरे को समय दीजिए, फिर देखिए आपका प्यार कितना निखर के आता है और इस फूल की तरह आप खिले रहेंगे और महकते रहेंगे। आपका प्यार बहुत ही महकता रहेगा, चहकता रहेगा और बहुत ही खूबसूरत खिला रहेगा। यानी आप दोनों ही खुश रहेंगे, आनंद से रहेंगे और सुखी से अपना जीवन बताएँगे, सेलिब्रेशन करके अपना जीवन बिताएँगे। यहाँ पे देखते हैं Tarot कार्ड से इसमें क्या आता है। छुपाना भी नहीं आता, जताना भी नहीं आता, हमें तुमसे मोहब्बत है, बताने भी नहीं आता। कितना बढ़िया पर्सन, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आपके लिए इतना बढ़िया चीज़ लव राइटिंग भेज रहे हैं दोस्तों, पढ़ के सुनिए, कितना प्यारा है। आप छुपाना भी नहीं आता, जताना भी नहीं आता, हमें तुमसे मोहब्बत है, बताना भी नहीं आता। बहुत ही बढ़िया आपके लिए ये बोल रहे हैं आपके partner. तुम मेरी खुशी हो, वो जो मैं किसी को ना दूं, तुम वो प्यार हो जिसको किसी के साथ ना बांटूं, रहे हमारा साथ हमेशा, खुदा से यही दुआ मांगूं। कितना बढ़िया partner आप के आपसे मैसेज देना चाहते हैं, लव मैसेज दिया देना चाहते हैं दोस्तों, देख लीजिए। बहुत ही खूबसूरत रीडिंग निकल के आई दोस्तों। आपके partner आपसे बहुत ही प्यार करते हैं, बहुत ही आपका आपको स्नेह करते हैं, लव करते हैं और आप बहुत ही एक रिच पर्सन हैं। और साथ ही साथ आप जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे वो आपको ज़रूर मिलेगा। आप जिस प्यार का इंतज़ार कर रहे थे, जिस partner का आप इंतज़ार कर रहे थे, वो ज़रूर मिलेगा। और साथ ही साथ आ, मेरी तरफ से एक एडवाइस है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ समय बिताएं और एक दूसरे की भावनाओं को समझें, तो देखिएगा आपका जो प्यार है और उस प्यार में और भी चार चांद लग जाएगा दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much. Hi guys, जिन्होंने ये अंडरस्टैंडिंग का कार्ड चुना था, देखते हैं आप में क्या आपके पर्सन कहना चाहते हैं, उनकी क्या फीलिंग है, आपसे प्यार करते हैं, आपसे क्या कहना चाहते हैं आपके person. The Chariot, Ace of Swords, Nine of Swords, Two of Rods. देखते हैं कि इस कार्ड से क्या आपके लिए love reading आता है दोस्तों। ये बाद में देखेंगे दोस्तों।
आपके पर्सन आपको ये कहना चाहते हैं दोस्तों कि मैं तुम्हारे साथ पूरा खुशियों वाला जीवन बिताना चाहता हूँ, बहुत अच्छा जीवन बिताना चाहता हूँ। आपके साथ मैं रहना चाहता हूँ, वो सारे सुख भोगना चाहता हूँ जो एक अपने साथी के साथ इंसान ढूंढता है। और मैं बहुत ही ऐसा इंसान हूँ जिससे आपके जैसा मुझे प्यार मिला, हमदर्द मिला और साथी मिला दोस्तों। आपके साथ मैं अपनी फैमिली बनाना चाहता हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ? मैं अपने जिम्मेदारियों को निभाता भी हूँ और आपका साथ भी निभाता हूँ। आपके partner कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ अपना जीवन बिताना चाहता हूँ, अपनी फैमिली बनाना चाहता हूँ। मैं क्या करूँ? मैं अपने जिम्मेदारियों में फंसा हुआ हूँ। ये सब मैं तुम्हारे लिए ही कर रहा हूँ ताकि हमारा जीवन खुशियों से भर जाए और हमारे बाल बच्चे सुखी रहें, हमारा परिवार सुखी रहे, हम सुखी रहें। लेकिन तुम अपने तनाव में रहती हो, किस चिंता में रहती हो, आप परेशान क्यों रहती हो इतना? आपके partner आपसे बोलना चाहते हैं कि आप बहुत तकलीफ में हो, क्यों इतना चिंता करती हो? हम दोनों अगर मिल के रहेंगे तो हमारे जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। तुम इतना टेंशन, इतना तनाव में मत रहा करो, रातों को मत सोचा करो तुम इतना। क्यों इतना सोचती हो? क्योंकि हम और तुम अगर साथ मिल के रहेंगे तो हमको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन तुम मेरी बात को नहीं मानती हो, मूर्खता करती हो। और साथ ही साथ मैं तुम्हारे में अभी मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा बचपना है, बहुत अल्हड़पन है, बहुत तुम छोटी हो ये सब समझने के लिए। लेकिन ये तुम्हारा जो गुण है मेरे को बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही पसंद है। आपके आपके partner आपसे बोलना चाहते हैं कि तुम्हारा जो बागपन है, जो तुम्हारा बचपना है, जो तुम्हारी अच्छाई है, मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं एक राजा के जैसे मैं तुमको एक रानी बना के रखूँगा, लेकिन तुम हमारे भावनाओं को समझती ही नहीं रह, हो। तुम सिर्फ अपने ही बारे में सोचती हो, अपने ख्यालों में सोचती रहती हो, केवल मायके के बारे में सोचती रहती हो या खुद ही गुम रहती हो। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आपके partner ये आपसे कहना चाहते हैं। यहाँ पे आपके partner कहते हैं कि तुम अपने भावनाओं में खोई मत रहो, क्योंकि तुम कुछ भी सोचती रहती हो, कुछ भी करती रहती हो तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। तुम खुश रहो, तुम अच्छे से रहो आनंद से रहो, मेरी यही इच्छा है। और साथ ही साथ मैं तुमको वो सारी खुशियाँ, सारे सुख, वो सारी भौतिक सुख सुविधाएँ मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। ईश्वर की कसम, मैं सब कुछ देना चाहता हूँ तुम्हें। मैं तुमको ये मैसेज देना चाहता हूँ कि ये सभी इच्छाएँ जल्दी से जल्दी पूरी होंगी। हमारे घर में धन, दौलत, सुख सुविधाएँ सब भर जाएँगे। तुम इतना चिंता मत करो, इतना टेंशन मत लो। हम दोनों मिलकर एक नया गृहस्थ जीवन शुरू करेंगे या नया अपना परिवार शुरू करेंगे। साथ ही साथ हमारा जीवन परिवर्तित हो जाएगा और तुम अगर मेरा साथ देती हो तो हम दोनों बहुत आगे बढ़ेंगे। जीवन में सारी चीज़ों का लाभ उठाएँगे, आनंद उठाएँगे और प्यार से रहेंगे, प्यार से ज़िंदगी बिताएँगे। इसकी इच्छा की मैं चाहता हूँ कि हमें ईश्वर वो सारी खुशियाँ दे, सारा दुख वापस ले ले, सारा सुख हम लोग को दे दे कि हम लोग अपना जीवन खुशी खुशी दोनों साथ कदम से कदम मिलाकर चलें। यहाँ पे aapke partner ये कहना चाहते हैं, जिस प्यार का हमने इंतज़ार किया, दोनों ने इंतज़ार किया, वो प्यार की घड़ी आ गई है, वो समय आ गया है कि हम दोनों कदम से कदम मिलाकर चलें, साथ में चलें और साथ ही साथ हम दोनों को ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त हो कि हम आगे बढ़ते जाएँ दोस्तों। यहाँ पे ये दिया गया है, यहाँ पे ये दिया गया है दोस्तों कि आप जिस प्यार का, जिस लव का, जिस partner का इंतज़ार कर रहे थे आपको मिल ही चुका है। केवल बात ये है कि आप उनको साथ दीजिए, उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलिए, उनके भावनाओं को समझिए, उनको मान सम्मान दीजिए, तभी आपको मान सम्मान और कद्र मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे इस कार्ड से ये पता चलता है कि आप दोनों के प्यार को, आपके दोनों partner को आपको डिवाइन के तरफ से ब्लेस प्राप्त है और आप बहुत मेच्योर इंसान हैं। मेल फीमेल जो भी देख रहे हैं बहुत ही मेच्योर इंसान है। आप एक दूसरे के दुख को सुख को समझिए। देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे ये दुख है तो ये सुख है। आप दोनों के एक दूसरे के सुख दुख को समझिए और अपना जीवन आनंद से बिताइए। अपनी पारिवारिक जीवन जो है बहुत ही आनंदपूर्ण बिताइए। यहाँ पे ये बताया जा रहा है। देखते हैं इस कार्ड से आपके लिए क्या निकल कर आता है। मैं तुम्हारे और अपने दिल की हर एक बात साझा करेंगे। मैं तुम्हारे लिए काम करूँगा, तुम मेरे लिए काम करना, साथ देना, यही तो प्यार है। जो रीडिंग में निकल के आया दोस्तों, वो love reading में भी निकल के आया। कितना प्यारा कार्ड निकल के आया यहाँ पर।
यहाँ पे दिया गया आपको दिलो जान से चाहते हैं और वो गलती किए हैं उसका आपसे माफ़ी मांग रहे हैं। कितना बढ़िया Tarot कार्ड से निकल के, लव कार्ड से निकल के आया दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आप एक दूसरे से बहुत ही प्यार करते हैं, बहुत ही आपके दोनों partner के बीच में बहुत ही अंडरस्टैंडिंग है, बहुत ही समझदारी है, लेकिन उस समझदारी को थोड़ा और अधिक बढ़ाइए। अभी आप दोनों में बचपना है, मेल या फीमेल दोनों में बहुत बचपना है। इस कार्ड को देख के लग रहा है आप एक दूसरे को बहुत समझ समझ रहे हैं, लेकिन उतना नहीं समझ रहे हैं जिससे कि आपकी गाड़ी बहुत आगे बढ़े। गाड़ी आगे बढ़ाने के लिए, पारिवारिक खुशियों को पाने के लिए और aapke partner के साथ अच्छा व्यवहार और प्यार करने के लिए थोड़ा आपको और भी अधिक समझना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ इस कार्ड में तो पूरा ही बता दिया गया है, मैं तुम्हारे और, और अपने दिल की हर एक बात साझा करेंगे, मैं तुम्हारे लिए काम करूँगा, तुम मेरे लिए काम करना, साथ देना ही तो प्यार है। अब इसका मीनिंग ही समझ जाइए दोस्तों, कितना अच्छा कार्ड निकल कर आया। अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you so much.